Madhya pradesh की 28 विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव में नेताओं के बीच जुबानी जंग इस कदर बढ़ गई है कि मामला चुनाव आयोग तक पहुँच गया है। एक ओर जहाँ पूर्व सीएम और प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष Kamal Nath को चुनाव आयोग ने उनके आइटम वाले बयान पर नसीहत दी है, तो दूसरी ओर बीजेपी महासचिव विजयवर्गीय को उनके Chunnu-Munnu वाली टिप्पणी पर नोटिस जारी कर 48 घंटे में जवाब देने को कहा है। चुनाव आयोग ने सोमवार को भाजपा के Kailash Vijayvargiya को कांग्रेस नेताओं दिग्विजय सिंह और Kamal Nath के खिलाफ उनकी कथित Chunnu-Munnu वाली टिप्पणी के लिए नोटिस जारी किया और अगले 48 घंटे में जवाब देने को कहा है। नोटिस के अनुसार इंदौर के सांवेर में 14 अक्टूबर को एक चुनावी सभा में दोनों कांग्रेस नेताओं के खिलाफ दिया गया बयान आचार संहिता के प्रावधानों का उल्लंघन करने वाला पाया गया है। नोटिस Madhya pradesh के मुख्य निर्वाचन अधिकारी से प्राप्त रिपोर्ट पर आधारित है। नोटिस में कहा गया, आयोग आपको उक्त कथित बयान पर नोटिस प्राप्त होने के 48 घंटे के भीतर आपका रुख स्पष्ट करने के लिए अवसर प्रदान करता है। ऐसा नहीं होने पर भारत निर्वाचन आयोग आगे आपको कोई सूचना दिए बिना निर्णय लेगा। वहीं चुनाव आयोग ने Madhya pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष Kamal Nath के खिलाफ आदेश जारी करते हुए कहा कि आयोग Madhya pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री Kamal Nath को सलाह देता है कि आदर्श आचार संहिता लागू रहने के दौरान सार्वजनिक बातचीत के समय उन्हें इस तरह के शब्द का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए या ऐसे बयान नहीं देना चाहिए। आयोग ने कहा कि Kamal Nath ने एक महिला के लिए item शब्द का इस्तेमाल किया और यह आचार संहिता संबंधी आयोग द्वारा जारी परामर्श का उल्लंघन है। दरअसल Kamal Nath ने कुछ दिन पहले एक चुनावी रैली में भाजपा उम्मीदवार इमरती देवी के खिलाफ कटाक्ष करते हुए ये टिप्पणी की थी, जिसके बाद चुनाव आयोग ने उन्हें नोटिस जारी किया था। सत्तारूढ़ पार्टी ने Kamal Nath की इस टिप्पणी पर तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त की थी। प्रदेश भाजपा की शिकायत और राष्ट्रीय महिला आयोग द्वारा इसका संदर्भ दिए जाने के बाद चुनाव आयोग ने Kamal Nath को नोटिस जारी किया था। Madhya pradesh की 28 विधानसभा सीटों के लिए 3 नवंबर को उपचुनाव होने हैं और इस दौरान नेताओं द्वारा चुनाव प्रचार में एक दूसरे के ऊपर तीखी प्रतिक्रियाएँ लगातार की जा रही है। Bureau report, gonews।